इस मुल्क में ऐसे लगता है कोई economy, development, growth, infrastructure projects, उसकी तो बात ही कोई नहीं हो रही।
इंस्टीट्यूशंस ये कह रहे हैं कि इंडिया की इकोनॉमी जो है वही इस वक्त बूम पर है, वही दुनिया को लेकर चल रही है। यहाँ तक कह रहे हैं कि इंडिया की जो मार्केट है वो साउथ एशिया को लेकर चल रही है।
अपनी जो आने वाली नस्लें हैं पाकिस्तान की, उनके लिए ये कैसा पाकिस्तान है? इसीलिए तो कह रहे हैं हर बंदा पाकिस्तान छोड़ के जाना चाहता है। तो बाहर भी चले जाएं तो बाहर कौन सा दूध और शहद की नहरें हैं, इतने अनस्किल्ड किस्म के लोग हैं, तो बाहर किधर जाके सर्वाइव कर सकते हैं।
पाकिस्तान डिफॉल्ट कर चुका है। पाकिस्तान पिछले दो साल पहले, इनफैक्ट 2022-2023 में पाकिस्तान डिफॉल्ट कर चुका था। Technically Pakistan is defaulted.
Bharat अपने आप को इन कंट्रीज के बराबर रख रहा है। मोदी साहब की जो पॉलिसीज है, हम देखें ना, नरेंद्र मोदी और उनकी हुकूमत अपनी जो भारत की पॉलिसी है वो किसी से नीचे नहीं उसको भारत को कह रहे, वो कह रहे हैं कि हम तुम्हारे बराबर हैं।
इंडिया ने इसीलिए तो हमसे अलग होकर नए ग्रुप बना लिए हैं। इंडिया क्यों बिमस्टेक पे फोकस कर रहा है?
पर पाकिस्तान की इज्जत आबरू, जैसे कहते हैं ना कि भाई एक पैजामा है, उसका एक बहुत पतला सा धागा है जो नाड़े का काम कर रहा है। वो धागा टूट गया तो आपको पता है कि the law of gravity will apply and the pyjama will come down.
नमस्कार। जब से पाकिस्तान भारत से टूटकर बना है ना, और वहाँ पर जो उनकी आर्मी आई, उनके जो नेता लोग आए, उनको शुरुआत में ही एक बात समझ में आ गई कि अगर इन पाकिस्तानियों के ऊपर राज करना है ना तो इनको मजहब के पीछे लगाओ, इनको जिहाद की बत्ती के पीछे लगाओ। अगर ये पाकिस्तानी इसके पीछे लगे रहेंगे तो इनकी आर्मी और इनके नेता लोग इनको आराम से जो है ना लूटते रहेंगे। और आज तक पाकिस्तान के अंदर यही सिलसिला चलता आ रहा है। अब पाकिस्तान के जो पत्रकार लोग हैं उनको समझ में आने लगी है कि हालत क्या हो चुकी है पाकिस्तान की। तो मीडिया पर रोना धोना होता ही है, तो वैसी ही वीडियो हम इस देखने वाले हैं। तो वीडियो पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू कर
कि हम कब तक ऐसे ही लड़ते रहेंगे, आईएमएफ से कर्जे लेते रहेंगे, कर्जे बढ़ाते रहेंगे। आई हम अभी तो हम कोरोना से नहीं निकले थे। सो सारे के सारे सियासतदान तो वो अपने एसेट्स छुपाना चाहते हैं, अवाम अपने एसेट्स छुपाना चाहती हैं, हुकूमत है वो कर्जे ले ले के टैक्स पे वो इंटरेस्ट पेमेंट की जा रही है। दुनिया हमें कर्जे दे देती है, ये हुकूमत है देगी देगी, सियासतदान है वो बैठने को तैयार नहीं। पाकिस्तान का अगर आप मीडिया देखें तो यकीन करके माने सारा दिन इतनी लड़ाई होती है, सारा दिन इतनी लड़ाई होती है कि इस मुल्क में ऐसे लगता है कोई economy, development, growth, infrastructure projects, उसकी तो बात ही कोई नहीं हो रही, उसकी तो बात ही कोई नहीं हो रही। ये तो बात ही नहीं हो रही कि इस मुल्क में हमने आगे कैसे जाना, ये तो बात ही कोई नहीं हो रही यार।
ये कोई बात नहीं हो रही कि इस मुल्क ने आगे कैसे जाना है। सिर्फ एक ही बात हो रही है कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, तुम मुझे नहीं छोड़ोगे, वो उसको नहीं छोड़ेगा, ये उसको नहीं छोड़ेगा, और हम जो है वो आपस में बस लगे हुए हैं इसी चीज़ में। जजेस हैं वो डिवाइड हैं, एक जजों का टोला है वो एक सियासतदान को सपोर्ट करता है, दूसरे जजों का टोला है वो दूसरे सियासतदानों को सपोर्ट करता है। मतलब मीडिया है तो वो डिवाइडेड है, अवाम है तो वो डिवाइडेड है, लड़ाइयाँ हैं तो वो हो रही हैं। मतलब मुझे बता देना ये कैसे निज़ाम चलेगा, कैसे निज़ाम चलेगा ये, और ये क्या होगा? ये निज़ाम, निज़ाम कैसे चलेगा? लोग, और मज़े की बात है कि 250 मिलियन की आबादी हो गई है, 250 मिलियन की आबादी हो गई है, 250 मिलियन की। अब 250 मिलियन की आबादी को आप कितनी को देर इस तरह लड़ते रहोगे और इस तरह चलते रहोगे? ये कोई तरीका थोड़ी बनता है कि आप ऐसे ही लड़ते रहें, ऐसे ही मरते रहें, कर्जे आईएमएफ के आपके ऊपर चढ़ते रहें, कर्जे चढ़ते रहें, जज लड़ते रहें, खित्ता तरक्की कर रहा है। इवन कि अफगानिस्तान भी बेहतर सोच सोच रहा है कि हमें जो है वो कराची पोर्ट पे नहीं जाना, हमें चाबहार पोर्ट पे जाना भाई, हमें नहीं जाना वहाँ पे। ये अफगानिस्तान सोच रहा है। ईरान सोच रहा है कि नहीं यार, ये पाकिस्तान के साथ हमने क्या कारोबार करना है, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो तो एक अजीब मुल्क है, इसके साथ तो हम कारोबार कर ही नहीं सकते। ये ईरान सोचता है, ये ईरान ये सोचता है कि इनके साथ कारोबार नहीं हो सकता, क्योंकि वो कहते हैं ये अमेरिका से डरते हैं। अभी पाकिस्तान गया था रशिया, जब गए थे उस वक्त भी यही बात हुई, उस वक्त भी यही बात हुई। उन्होंने कहा हमारे जो ताल्लुक आपके साथ होने चाहिए वो ऐसा होना चाहिए जिस ताल्लुक में ऐसा ताल्लुक होना चाहिए जिसमें कोई प्रेशर ना हो। मतलब ये बताया गया कि आप अमेरिका से डरते हैं और अमेरिका से पूछ के चलते हैं। तो वो कह तो ये रहे थे कि इंडिया तो नहीं है अमेरिका से पूछता, इंडिया तो नहीं अमेरिका से पूछ के चलता हमारे साथ, इंडिया तो हमारे साथ डायरेक्ट चलता है। ये है सारी सोच, ये है सारा कुछ।
ये है सारी की सारी सोच। यकीन करके माने अपनी जो आने वाली नस्लें हैं पाकिस्तान की, उनके लिए ये कैसा पाकिस्तान है। इसीलिए तो कह रहे हैं हर बंदा पाकिस्तान छोड़ के जाना चाहता है। तो बाहर भी चले जाएं तो बाहर कौन सा दूध और शहद की नहरें हैं, इतने अनस्किल्ड किस्म के लोग हैं, तो बाहर किधर जाके सर्वाइव कर सकते हैं? तो बाहर जाके किसी सॉफ्टवेयर हाउस में काम थोड़े ही कर सकते हैं। अब दुनिया कह रही है कि हम तो स्किल्ड अनस्किल्ड लोगों को लेने को तैयार ही नहीं है, अनस्किल्ड लोग हमारे पास क्या कर सकते हैं? अब हमारे पास क्या है सिवाय चार्ज शीट के? अपने मुल्क, अपनी लीडरशिप के बारे में क्या चार्ज शीट है? एक चार्ज शीट ही है ना अपने अपने मुल्क के बारे में। ठीक है जी, एक चार्ज शीट है और तो कुछ भी नहीं है। मैं तो इसके अलावा और कुछ भी नहीं समझता कि सारा पाकिस्तान अपने मुल्क के खिलाफ एक चार्जशीट बना रहा है और सारा पाकिस्तान ही शोर डाल रहा है, सारा पाकिस्तान ही शोर डाल रहा है। कोई कहता है मैंने बाहर जाना है, कोई कहता है मैंने क्या करना है, लेकिन कोई पाकिस्तान की तरक्की के लिए कंट्रीब्यूट करने को तैयार कोई नहीं है। मैं आपको बता दूं आपको, क्योंकि जो तरक्की के लिए कंट्रीब्यूट करें वो टैक्स दें, जो तरक्की के लिए कंट्रीब्यूट करें वो अपनी लड़ाई ख़त्म करके टेबल पे बैठ के मुल्क की इसलाह के लिए आगे चलें, पॉलिटिकल सोल्यूशन ढूंढें। वो इमरान खान साहब हों, वो बाकी सियासतदान हों, हर बंदा ये कह रहा है नहीं मेरे पास मुल्क का सोल्यूशन है। जब वो पावर में आता तो कुछ नहीं कर पाता और फिर आके कहता है कि मैं क्योंकि नेक पर हूँ, एक कहता है मैं नेक हूँ, जो इमरान खान कहता है मैं नेक हूँ, दूसरे कहते हैं कि हम भी नेक थे, इमरान खान और फौज ने हमें रल के गंदा किया है, वरना हम भी साफ हैं। मतलब क्या क्या एक तमाशा इस मुल्क के अंदर लगा हुआ है और ये तमाशा कहीं नहीं जाने वाला, मैं आपको बात बताऊं, क्योंकि मुल्क के अंदर मुल्क के अंदर मुल्क के अंदर कोई ऐसा रास्ता जो है वो नहीं नज़र आ रहा कि जहाँ पे लोग बैठ के मुस्तकबिल का रास्ता तय कर सकें।
तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और जैसा कि इस वीडियो के अंदर आपने पाकिस्तान के पत्रकार कमर चीमा को सुना है, यहाँ पर वो पाकिस्तान की जो कंडीशन है, पाकिस्तान की जो ख़राब हालत हो चुकी है, उसको लेकर यहाँ पर रोना धोना करते हुए हमको दिखाई दिए हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो सिस्टम इस समय चल रहा है ना, जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो पूरी तरीके से फेल कर चुका है। सभी जो पार्टियां हैं वो पाकिस्तान के बारे में तो कोई नहीं सोच रहा है। अभी एक दो दिन पहले इमरान खान को कोर्ट ने रिहा किया, उनकी आर्मी ने नया केस डालकर फिर से उनको गिरफ्तार कर लिया, वो उसके ऊपर इल्ज़ाम लगा रहा है, वो उसके ऊपर इल्ज़ाम लगा रहा है। तो यही मंकी तमाशा जो है ना पूरे पाकिस्तान में लगा हुआ है।
और अभी आईएमएफ के साथ इनका सात बिलियन डॉलर का जो मुआहिदा है वो भी हुआ है छत्तीस महीनों के लिए कि अगले छत्तीस महीनों तक इनको ये पैसा मिलता रहेगा। तो पहले ही जहाँ पाकिस्तान के अंदर इतने भारी टैक्स लगा दिए गए हैं आवाम के ऊपर, वहाँ पर अगर और आईएमएफ के साथ ये जा रहे हैं, उनके साथ प्रोग्राम है, साढ़े सेवन बिलियन डॉलर इनको मिलने हैं, तो फिर आईएमएफ जो शर्तें रखेगा और ज़्यादा इनके टैक्स बढ़ेंगे, इन्फ्लेशन बढ़ेगी, आवाम की क्या हालत होगी पाकिस्तान के अंदर। तो ये सारी चीज़ें पाकिस्तान के अंदर चल रही हैं। बाकी आपने ये वीडियो देखी है, अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।